अगर आपने अभी तक हमारा YouTube चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप इस सब्सक्राइब के बटन पर क्लिक करके सब्सक्राइब कर सकते हैं और अगर आप इस बेल पर क्लिक कर देते हैं तो जो भी हम नई वीडियो अपलोड करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको हेलो फ्रेंड्स वेलकम टू मांसीज किचिन आज इस वीजियो में हम बनाएंगे साउथ इंडियन स्नेक्स जिसका नाम है दीबा रोटी और यह भी सामभर कोकुनट चटनी के साथ बहुत अच्छी लगती है या फिर आप इसे ग्रीन चटनी और टेमाइटो केचप के साथ बहुत अच्छी लगती है यह एक अलग तरह की रेसिपी है तो आप इसे अपने घर पर जरूर ट्राय करें और हमेशा की तरह अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगती है तो मेरी वीडियो के नीचे लाइक का बटन है उसको प्रैस करें और मेरे चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें तो स्टार्ट करते हैं इसको बनाने के लिए हमें चाहिए आधा बाउल उड़त की धाल जिसमें हम लेंगे एक बाउल इडली रवा अगर आपके पास इडली रवा नहीं है या आपको कहीं नहीं मिलता है तो आप यहां पे सूजी भी ले सकते हैं तो यह डाउल हमने उड़त की दाल लिया है और एक बाउल हमने इडली रवा लिया है अब हम दोनों को भीगो देते हैं दाल को हमें 4-5 घंटे के लिए भीगोना है और रवे को हमें 1 घंटे के लिए अ जो लिए यह देखिए एक हरी मिर्च, एक बड़ा टोड़ा अदरक का, क्योंकि दाल थोड़ी भारी होती है, तो हम इसमें डालेंगे चुटकी भर हींग, थोड़ा सा इसमें हम डालेंगे जीरा, और इन सभी चीजों को हम पीस लेते हैं, देखिए दाल को हमने पीस लिया है, ये काफी गाड़ी है इसे हम एक बावल में निकाल लेते हैं, फ्लेवर के लिए अगर आप चाहें, तो यहां करी पत्ता, बारी कटा हुआ हरा धनिया भी ले सकते हैं, इडली रवा भी हमारा भीग चुका है, तो इसको हम इस तरह से इसका पानी अलग करके दूसरे बावल में रख लेते हैं, अ इडली रवा को हम दाल के साथ मिक्स करेंगे, अब हम इसमें डालेंगे नमक जो की होगा हमारे टेस्ट के अकॉर्डिंग और थोड़ा सा गरम मसाला, इसे हमें अच्छी तरह से फेट ना है, तो इसे तीन से चार मिनट के लिए इसी तरह से अच्छी तरह से फेट लेते है कि देखिए 3-4 मिन दोक हम प्रेट लिया और अब हम इसे इसी तरह सी आड़ा है और हम इसे फनिद और कि लिए रख देंगे. कि समीब तर favor क्रभजार से जाए जासा कि मैनने आपको पहले पार सिंदुन दो बार कि दोगों और अच्छी तरह से इसे मिक्स करेंगे अगर आप प्याज और शिम्ला मिर्च भी नहीं करना चाहते तो आप इसे ना डालें लेकिन डालने से तेस्ट अच्छा आता है इसलिए मैंने यहां पे आट की है और लास में एट करेंगे एक छोटा चम्मच इनो और इसको अच्छी अब हमें कढ़ाई लेंगे जिसमें हम डालेंगे एक बड़ा चम्मच और इस तरह से सब तरह फैला लेंगे जिससे डीबर रोटी चिपकेगी नहीं यहां पर ज़रूरी नहीं है कि आपको अल्मोनियम की ही कढ़ाई लेनी है आप नॉनिस्टिक कढ़ाई भी ले सकते हैं बेसिकली हम एक ऐसी कढ़ाई लेनी है जो थोड़ी सी गहरी हो तो मेरे पास यह एल्मोनियम की कढ़ाई जो थोड़ी गहरी है इसलिए मैं इसको इसमें बना रही हूं और इस बैटर को तीन से चार चम्मच भरके हम इसमें डाल देंगे और उपर से इसको थोड़ा सा इसको सेकेंगे तो इसे सिकने देते हैं यह देखिए लगभग 10 मिनाट हुए है और इसे हमने एकदम लो फ्लेम पे ही सेका है तो अब हम इसको पलट देंगे और आप देख सकते हैं इस पर थोड़े से बबल्स भी आ गए है यह थोड़ी फूल गई है पलटने से पहले इसके उपर भी हम थोड़ा सा ओई लगा लेते हैं जिससे दूसरी तरफ से ना चिपके और आप देखिए कितना अच्छा इसके उपर कलर आ गया है यह बिल्कुल भी कच्छी नहीं रही है और यह उपर से काफी क्रिस्पी हो गई है तो अब हम इसको दू दूसरी तरफ से भी सिख चुकी है और यह असानी से बहार आ रही है यह बिल्कुल नहीं चिपक रही है लीजिए तैयार है डीबा रोटी जिसको आज मैंने टमैटो कैचप और ग्रीन चटनी के साथ साथ सर्फ किया है जैसा कि मैंने आपको बताया आप इसे सांभर और कोक शेयर करें वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें और अपने फ्रेंड्स और फैमिली के साथ भी आप शेयर कर सकते हैं थैंक यू सो मच पर वाचीं सी यू इन माई नेक्स वीडियो बाबाए